जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, C I S F S I L D C exam success में आप लोग सभी को मोस्ट वेलकम. आप लोग सभी को पता है कि हम लोग क्या है सिंधु घाटी सभ्यता का एक वीडियो आप लोगों को ऑलरेडी दे चुके हैं और ये है आपका पार्ट टू वीडियो। इसमें क्या है, जितना भी हम अभी तक पढ़े हैं प्राचीन भारत का इतिहास और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जो भी पढ़े हैं उसका ये एक जिस्ट, ठीक है, अर्थात एक छोटा सा वीडियो में इसको पूरा मतलब समेटने का हमने कोशिश किया। तो जिन्होंने इससे पहले वाला जो पार्ट वन वीडियो को वीडियो को नहीं देखे हैं, पहले पार्ट वन वीडियो को देखिए, उसके बाद इस जो सेकंड वीडियो को देखने आइए, क्योंकि तब जाके आपको पूरा चीज़ को समझ में आएगा, ठीक है। और जैसे ही ये हम जो आपको पढ़ा रहा है, आपको अच्छा लगने से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब पक्का करिएगा, ठीक है। अभी देखिए, चलिए आज जो पढ़ेंगे, जो सिंधु घाटी कौन कौन सा स्थल था, कौन सा नदी का किनारे में है, किसने उसको खोज किया था और वहाँ का जो मूल बिंदु है उस मूल बिंदु का बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए ये जो लैंग्वेज है, मैंने जो लिखा था, मैं अपना लैंग्वेज में लिखा था, मैं कल आप लोगों को बोला था, आप लोग भी ऐसे ही नोट बनाइए अपना लैंग्वेज में, अर्थात रोमन में अपना लैंग्वेज में लिखते रहिए, ठीक है। तो ये सिर्फ आप लोगों को मैं ये नहीं कि इसमें आप अपना लैंग्वेज में लिखिए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आपका शुरू करते हैं। जो सबसे पहला जो, जो प्रमुख स्थल था वो था हड़प्पा, और हड़प्पा को सबसे पहले खोजा गया था। ये कहाँ पर है? ये पाकिस्तान, वर्तमान में जो पाकिस्तान में जो पश्चिम पंजाब है उसका मोंटगोमरी जो जिला है, मोंटगोमरी जिला में है ये हड़प्पा। और हड़प्पा क्या है, कौन सा नदी का किनारे में है? ये रावी नदी का किनारे में है। रावी क्या है, एक सिंधु का एक सहायक नदी है। और इसका खोज कर तो किसने खोज किया था? इसको खोज किया था दयाराम साहनी में 1921 में, अर्थात 1921 में क्या किया था, इसका खोज किया गया था। मूल बिंदु क्या था इसमें जो आपका मिला था, क्या क्या चीज मिला था? मिला था अन्नागार मिला है, ठीक है, कांस्य का दर्पण मिले है, ठीक है। उसके बाद आर थर्टी सेवन करके एक क्या है, एक आपका कब्रिस्तान मिला है, ठीक है। और दूसरा क्या है, जो श्रमिक का रहने के लिए, अर्थात जो काम करने वाला श्रमिक है उसको रहने के लिए एक आवास मिले है। तो ये हो गया आपका हड़प्पा का। अभी मोहनजोदड़ो क्या है, मोहनजोदड़ो कहाँ पे है? मोहनजोदड़ो है आपका पश्चिम जो पंजाब, अर्थात जो आपका पाकिस्तान है, पाकिस्तान का जो लारकाना जो जिला है, लारकाना जिला में है। और ये जो आपका सिंधु नदी का किनारे में है, ठीक है। तो इसका खोज किन, किसने किया था? ये किया था राखालदास बनर्जी ने, और ये किया था हड़प्पा खोजने का एक साल बाद, अर्थात 1922 में। इसमें क्या क्या चीज मिले है, मूल बिंदु क्या क्या है कि इसमें मिला है आपका विशाल जो स्नानागार है, एक विशाल स्नानागार मिला है, कांस्य का मूर्ति मिला है, पुरोहित का मूर्ति मिला है, महाविद्यालय एवं, एवं क्या है सिंह पशु का एक मोहर मिला है, ठीक है। तो उसके बाद देखिए लोथल, लोथल कहाँ है? लोथल है आपका गुजरात, ये अहमदाबाद गुजरात में है, ठीक है। और लोथल क्या है, सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह था, ठीक है। ये क्या है, जो भगवा, भगवा नदी का किनारे में है। और इसका जो खोजकर्ता कौन था, रंगनाथ राव, ये 1957 में ये खोज किया था। इसमें क्या है, ये गोदीबाड़ा जैसे पोर्ट बंदरगाह, ठीक है। और चावल का साक्ष्य मिला है, अग्निकुंड का प्रमाण मिले है, हाथी का दांत का प्रमाण मिले है, ठीक है।
और एक तीन जुगल समाधान वाला एक मतलब एक जो, अ, मतलब एक कवर, कवर मिला है, ठीक है। उसके बाद घोड़े का क्या है, जो घोड़े का मृत मूर्ति मिला है, अर्थात मिट्टी का बना हुआ जो घड़े का मूर्ति मिला है, ठीक है। तो ये हो गया आपका लोथल। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है आपका कालीबंगाल। ये कालीबंगाल कहाँ पे है? कालीबंगा ये है आपका राजस्थान में है, जो आपका हनुमानगढ़ जिला उसमें पड़ता है, ठीक है। ये आपका घग्गर नदी का किनारे में है, ठीक है। और ये जो आपका इसका जो खोज करता था ये था अमलानंद घोष, ठीक है। इसमें क्या क्या मूल बिंदु है कि जुते हुए खेत का साक्ष्य मिले इसमें, अग्नि का जो, अग्नि का जो भवन कुंड है उसका चीज मिले है, और काले रंग की चूड़ी मिले है, ठीक है। और क्या है जो भूकंप का, भूकंप का साक्ष्य भी इसी कालीबंगाल से मिले है। उसके बाद देखिए राखी गढ़ी, राखी गढ़ी कहाँ पे है? ये हरियाणा का जो हिसार है, हिसार में है ये। ये भी क्या है, ये आप, ये भी घग्गर नदी का किनारे में है। और इसका जो खोजकर्ता था सूरज भान नाम का किसी व्यक्ति ने इसको खोज किया था। और इसमें क्या है, भारत जो भारत का क्या है, ये भारत का सबसे बड़ा स्थल है और इसमें तांबा का उपकरण मिला है, ठीक है, अर्थात तांबा का उपकरण मिला है, अर्थात कॉपर का उपकरण मिला है। उसके बाद देखिए चांदूदड़ो, छह नंबर में चांदूदड़ो ये कहाँ पे है? ये पाकिस्तान का जो सिंध प्रदेश में है और ये सिंधु नदी का किनारे में है। इसका जो खोजकर्ता था आंड्रेस्ट मैके एवं मजुमदार साहब, दोनों ने, दोनों, दोनों ने क्या किया था, इसको खोज किया था। इसका क्या है कि इसमें क्या है, मनके बनाना, अर्थात जो मोतियों का कारखाना, मनके बनाने का कारखाना, कंग, कंग, कंगा, लिपस्टिक, काजल, पाउडर, अर्थात जो भी प्रसाधनी सामग्री इसमें मिला है, कहाँ पे, चंदूदड़ों से, ठीक है। उसके बाद क्या देखिए, उसके बाद नेक्स्ट है आपका है चंदूदड़ों के बाद हो गया बनवाली। बनवाली क्या है, ये भी हरियाणा का हिसार में है, ये सरस्वती नदी का किनारे में है, ठीक है। इसमें क्या है, मिट्टी का हाल मिले है, ठीक है। उसके बाद हो गया नेक्स्ट हो गया रोपड़। रोपड़ क्या है, ये पंजाब का रूपनगर में है, ये क्या सतलज नदी का किनारे में है और ये जोग दत्त शर्मा ने इसको खोजा था। और इसमें क्या है, जो आपका तांबे का जो कुल्हाड़ी, कुल्हाड़ी एक औजार आपको मिला है, ठीक है। उसके बाद देखिए सात नंबर में क्या है, रंगपुर। रंगपुर कहाँ है, ये रंगपुर है गुजरात, गुजरात अहमदाबाद में है, ठीक है। ये भादर नदी का किनारे में है, इसका खोज करता है एस आर राव, ठीक है। यहाँ पे क्या चीज का साक्ष्य मिले है, धान की भूसी, ज्वार, बाजरा प्रभृति का साक्ष्य मिले है। उसके बाद दस नंबर में क्या है, सुरकोटदा, ये क्या है, कच्छ गुजरात में है, ठीक है। ये सरस्वती नदी, नदी का किनारे में है और इसका खोजकर्ता का बारे में उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी क्या है, इसमें कलश समाधान, सावधान, कलश सावधान, घोड़े का हड्डी तराजू, ये सब का मतलब साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। अभी देखिए ये हो गया आपका पूरा क्या है एक छोटा सा वीडियो का अंदर कौन कौन सा नदी का किनारे में है, किसने खोज किया, कहाँ पे क्या चीज मिले, ये चीज बता दिया, ठीक है। अभी देखिए ये उसके बाद क्या है, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आपको थोड़ा बहुत जानकारी होना चाहिए कि पतन का कारण क्या था। पतन का कारण बहुत सारा आदमी ने बहुत सारा चीज बताया, जैसे मैकले ने क्या बताया कि बाढ़ का कारण है, जॉन मार्शल ने भी बनाया बताया कि जॉन मार्शल की ये भी बाढ़ का कारण के कारण पतन हो गया। चाइल्ड, चाइल्ड एवं व्हीलर ने बताया कि विदेशी आक्रमण के कारण क्या हो गया, ये नष्ट हो गया था। और फेयर सर्विस ने बताया था कि परिस्थिति असंतुलन के कारण ये मतलब सभ्यता खत्म हो गया था। अभी यहाँ पे क्या है कि सिंधु घाटी सभ्यता में मतलब जैसे राजनैतिक जीवन, सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन, धार्मिक जीवन किस तरह का था, ये भी हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी थोड़ा बहुत आप लोग सुन के रखिए ताकि आप लोगों का थोड़ा बहुत क्वेश्चन इधर उधर हो जाने से आप लोगों को इस चीज़ के बारे में पूरा जानकारी मिल जाएगा। देखिए राजनीतिक जीवन कैसा था, ये स्रोतों के अभाव के कारण वास्तविक कारण तो मतलब वास्तविक जानकारी नहीं मिले है, फिर भी संभवतः यहाँ का जो शासन था कि पुरोहित वर्ग का या व्यापारी वर्ग का ऊपर यहाँ का शासन भार मतलब शासन भार चलता था, ठीक है, अर्थात इन्हीं लोग ने शासन को चलाते थे। पिगट, जो पिगट एक इतिहासकार ने बताया कि मोहनजोदाड़ो एवं हड़प्पा सभ्यता इन दोनों को क्या है जुड़वा राजधानी बताया, ठीक है। और हंटर ने क्या है, हंटर ने मोहनजोदाड़ो का जो मोहनजोदाड़ो का क्या किया, इन्होंने शासन को राजतांत्रिक की जगह जन मतलब जनतांत्रिक बोल के इन्होंने इस चीज को कमेंट किया, ठीक है। उसके बाद देखिए ये जैसे महल अस्त्र शस्त्र ये सब का कोई भी प्रमाण नहीं मिला है, तो इसमें से एक चीज पता चलता है कि यहाँ का आदमी को युद्ध प्रवण आदमी नहीं थे, इन लोग शांति प्रवण आदमी थे, ठीक है। उसके बाद सामाजिक जीवन, सामाजिक जीवन क्या था, सामाजिक जीवन का बारे में कि यहाँ समाज में सबसे छोटी इकाई परिवार, समाज के कोई वर्ग मतलब कई वर्ग थे, ठीक है। समाज मातृ सतमा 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 तक थे, अर्थात लेडीज ही सब मतलब सर्वे सर्वे के सर्वा था, ठीक है। और वर्ण व्यवस्था का प्रमाण उतना नहीं मिला है, ठीक है। मनोरंजन के लिए पासा खेलना, नृत्य करना, शिकार करना, पशु पाल पशु को लड़ाना, ये सब का प्रमाण मिले हैं और आभूषण का प्रयोग का भी प्रमाण मिले हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ का जो आदमी था, पहले बता दिया कि लोकजन क्या था, शांति प्रिय थे। उसके बाद देखिए आर्थिक जीवन क्या था, यहाँ का आर्थिक जीवन मूल था क्या, कृषि निर्भर, कि क्योंकि जुताई जुताई का प्रमाण मिले है और चावल वगैरह का भी प्रमाण मिले हैं। और एक चीज पता चलता है कि कपास का जो कपास है, जो सूती और ऊनी वस्त्र का जो यूज होता था, जो कपास का यूज भी सर्वप्रथम यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता में एक आपको प्रमाण मिलता है, ठीक है। और यहाँ का आदमी का जैसे किसी कार्य करने के लिए पशु का जरूरत है, तो यहाँ का आदमी का आर्थिक जीवन में पशुपालन का भी बहुत बड़ा एक योगदान था।
और जैसे आपको बोला कि सूती वस्त्र वगैरह ये यूज करते थे। और व्यापार क्या था, इन्होंने व्यापार करते थे पश्चिम एशिया, मध्य एशिया, ईरान, अफगान, विभिन्न एरिया में विनिमय प्रथा के माध्यम से इन लोग क्या किया, व्यापार करते थे। उसके बाद देखिए निर्यात में जो यहाँ का जो निर, जो निर्यात होता था, जो निर्यात होता था क्या होता था, सूती वस्त्र, हाथी का दांत, लकड़ी। और आयात में क्या क्या चीज था, आयात में था आपका जैसे चांदी आता था ईरान से, ठीक है, अभी जैसे लोहो आता था मेसोपोटामिया से, टीन आता था अफगान से, ठीक है, और तांबा जैसे आता था राजस्थान से, राजस्थान का जो खेतड़ी है खेतड़ी से आता था। और धार्मिक जीवन देखिए, धार्मिक जीवन का जैसे आपको इतना पता चलता है कि जैसे सभागृह था, वो सनाना कुंड जो आपका मिला है जिसमें आपका मोहनजोदड़ो से, इसमें से एक चीज पता चलता है कि आदमी धार्मिक मतलब धार्मिक इसमें क्या है, धर्म को मानते थे, ठीक है। दूसरा बात है जैसे मातृ देवी, मातृ देवी का पूजा करने के लिए जैसे मूर्ति का प्रमाण मिले है, अग्निकुंड का प्रमाण मिले है, और यहाँ का जो प्रमुख देवता एक पशुपति नाथ का मूर्ति मिले है, स्वस्तिक चिन्ह का प्रमाण मिले है। तो इस चीज से पता चलता है कि यहाँ का जो आदमी थे इन्होंने धर्म का संबंध बहुत सचेतन थे, ठीक है। तो यही क्या होता है, हमारा सिंधु घाटी सभ्यता का क्लास यहाँ पे खत्म हो जाता है। और पता नहीं मैं आप लोगों को किस तरह से कैसे समझा पाया, कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगने से लाइक शेयर सब्सक्राइब पक्का करिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन है उस बेल आइकन को पक्का दबा दीजिएगा, ताकि कोई भी वीडियो हम डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और इसके बाद क्या होगा, एक वीडियो आएगा सिर्फ उसमें क्वेश्चन और आंसर का वीडियो आएगा, उसको करने से आपका सिंधु घाटी सभ्यता का संबंधित जितना भी क्वेश्चन आएगा उसको करने से आपको पता चल जाएगा कि आपका प्रिपरेशन किस लेवल में है। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।